हाई गाईज वेलकम बैक टू मैं चैनल तो कैसे हो आप सब आज मैं बनाऊंगी ब्रेड और आलू से बहुत ही टेस्टी एक नाश्टे की रेसिपी अगर आप मेरे चैनल में नए है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तो आज की रेसिपी के लिए मैं ने यह पर 2-3 आलू को बॉल करकर अच्छे से ग्रेट कर लिया है और यहगे लिए मैंने कुछ ब्Ρैड अब डालेंगे हम कुछ मसाले डालेंगे एक चमच चाट मसाला नमक डालेंगे स्वाध अनुसार डालेंगे यहाँ पर आधा चमच कश्मीरी रेट चिली पाउडर, आधा चमच जीरा पाउडर, आधा चमच धनिया पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पर कटावा हरा धनिया सभी को डाल लेने के बाद अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे मसालों को अच्छी से मिक्स कर लेने के बाद हम इसको थोड़ा साइड रखेंगे और हमें ब्रेट को थोड़ा सा गीला करना है लेंगे हम एक प्लेट थोड़ा सा डालेंगे पानी और कुछ इस तरीके से गीला करेंगे एक बारी में डिपनी करेंगे नहीं तो हमारा ब्रेट पूरी तरीके से सौफ्ट हो जाएगा और तूट जाएगा थोड़ा सा गीला कर लिया है और इस तरीके से हम प्रेस करते हुए पानी निकाल देंगे गीला हो गया है और हम लेंगे के थोड़ा सा आलू का बैटर और इस तरीके से डाल के हम फोल्ड कर लेंगे चारोर से दबाते भी करेंगे जिसे कहीं से खुलेना कुछ इस तरीके से हमारा ये बनके तयार होगा मैं एक और आपको करके दिखाती हूँ कुछ इस तरीके से पानी में हम ब्रेट को डिप करेंगे और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे एक्स्ट्रा पानी हमारा निकल जाएगा और पतला भी हो जाएगा अब लेंगे हम आलू का बैटर ऐसे डाल के इस तरीके से हम फोल्ड करते जाएंगे कुछ इस तरीके से हमें करना है इसी तरीके से हम बाकी भी तयार कर लेंगे अब हम लेंगे एक पैन पैन में डालेंगे तेल तेल जैसी हमारा थोड़ा सा गरम हो जाए हम इसमें एक एक करके नाश्टा डालते जाएंगे medium flame में हमें से fry करने है 2 min के लिए फिर हम साइट change कर देंगे जब हमारे अच्छा सा golden brown कलर आजाएगा 2 min हो गए है अब हम साइट एक बार change कर लेंगे और देख सकते हैं कतना सुंदना इसमें brown कलर आया है इसी तरकी से हमें सिर्प्रआ करना है गाइस अगर आप मेरे चैनल में नए है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और मेरे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को जाधा से जाधा शेयर भी किजेगा चार से पांच मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आए हमें इतना ही से प्राइ करना है बहुती जादा क्रिस्पी और अंदर से बहुती जादा सौट बनके तयार होता है सर्फ कर लेंगे एक प्लेट में अब इसको और तयार है हमारा बहुती जल्दी बनने वाला बहुती टेस्टी नाश्टा बहुती जादा क्रिस्पी और अंदर से बहुती सौट बनके तयार हुआ है आप चाहिए तो इसे ट्रमेटो केचप के साथ सर्फ करके भी खा सकते हैं तो कैसी लगे आज की वीडियो मुझे कॉमें सेक्शन में जरूर बताए वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजेगा तो मिलते एक नई रेसिपी के साथ